हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो बच्चों, आप सभी के लिए आपके साइंस का क्वेश्चन पेपर मैं लेके आ चुका हूँ आपके कल के एग्जाम के लिए। और यह क्वेश्चन पेपर कल आपके एग्जाम में आपको 100% देखने को मिलने वाला है। इसके सभी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में देखने को मिलने वाले हैं। बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये क्वेश्चन पेपर आपके लिए होने वाला है। तो जल्दी से इसके सभी क्वेश्चनों को अपनी कॉपी पर नोट ज़रूर कर लेना। सभी क्वेश्चनों को मैं आपके लिए बताने वाला हूँ। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। आपको सभी क्वेश्चन पेपर आपको सभी सब्जेक्ट के इस चैनल पर मिलने वाले हैं, तो सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से और नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मिट्टी को उलटने और पलटने की जो प्रक्रिया होती है उसको क्या कहते हैं? तो जब मिट्टी को उलटते हैं पलटते हैं बोने से पहले तो उसको हम जुताई कहते हैं, प्लगिंग कहते हैं। What is the name of process losing and losing and turning soil? तो इसका प्लगिंग एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी प्रजाति पंचमढ़ी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र की विशेष क्षेत्रीय प्रजाति है? तो इसका जो राइट आंसर है वो उड़ने वाली गिलहरी यानी फ्लाइंग स्क्वायरल हो जाएगा। Which of the following species in endemic species of Pachmarhi बिस्फोर बायोस्फीयर रिजर्व. इसके बाद नेक्स्ट है, आपको बताना है नींबू सॉरी निम्न में से कौन सा विद्युत का चालन करता है? तो विद्युत का चालन वही करता है जो अम्ल होता है। ज़्यादातर जो एसिड होते हैं वो विद्युत का चालन करते हैं। तो इसमें नींबू का जो रस है वो क्या होता है, एक एसिड होता है जिसमें हाइड्रोजन आयन होते हैं, एच प्लस आयन होते हैं। इसी वजह से ये क्या है, विद्युत का चालन करता है। Which of the following is conductor of electro electricity is lemon juice हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है आपका, सौर परिवार का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो सौर परिवार का सबसे छोटा ग्रह अगर बात करें तो बुध हो जाएगा। तो मरकरी जो है आपका सबसे छोटा ग्रह होता है और बृहस्पति जो है सबसे बड़ा होता है आई थिंक. तो बृहस्पति आपका सबसे बड़ा है और सबसे छोटा बुध हो जाएगा। इसके बाद विच ऑफ द स्मॉलेस्ट है तो कौन सा हो जाएगा, मर्क्यूरी हो जाएगा। सितार का कौन सा भाग ध्वनि उत्पन्न करने के लिए कंपायमान किया जाता है? तो ध्वनि उत्पन्न करने के लिए हम सितार के कौन से भाग को खींचते हैं? तो जो डोरी होती है, जो आपका सितार होता है उसमें एक डोरी लगी होती है जिसको हम उंगली से ऐसे घुमाते हैं तो उससे क्या है, कंपन उत्पन्न होता है। तो तनित डोरी इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्ट्रेच्ड स्ट्रिंग यानी खिंची हुई जो डोरी होती है उससे क्या है, कंपन उत्पन्न होता है। इसके बाद ये आपका देखिए चैप्टर काट दिया है, जो चैप्टर हटा दिए हैं उन क्वेश्चनों को आप तैयार मत करना। इसके अलावा सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, तो इनको ज़रूर पढ़ के जाना है। इसके बाद देखिए जनन किससे कहते हैं, तो जनन क्या होता है, जनन एक प्रकार से उत्पत्ति या संतान को जन्म देने की प्रक्रिया होती है। और अमीबा में अलैंगिक जनन किस विधि से किया जाता है, तो द्विखंडन, जो द्विखंडन विधि होती है उस द्वारा ही अमीबा में अलैंगिक जनन होता है। तो द्विखंडन जैसे एक अमीबा, अमीबा होता है इस तरीके से, जिसमें एक केंद्रक होता है और इसके बीच में द्रव्य भरा होता है। तो इसमें धीरे धीरे क्या होता है, एक अमीबा से क्या होते हैं, दो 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 अमीबा बन जाते हैं। तो इसमें द्विखंडन होता है अमीबा में, इस तरीके से तो आप लिख सकते हैं। इसके बाद देखिए यीस्ट, यीस्ट किसके लिए उत्तरदायी होता है, यीस्ट ब्रेड बेकिंग, मतलब जो ब्रेड होती है उसमें यीस्ट, यीस्ट पाया जाता है। यीस्ट यीस्ट एक प्रकार का क्या है, विशेष प्रकार का क्या है, ये जीव होता है। और लैक्टोबैसिलस ये दही में पाया जाता है, ये दही में पाया जाता है। और राइजोबियम क्या है, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण। और डेंगू किसका कारक होता है, एक विषाणु, विषाणु से ही क्या होता है, डेंगू होता है। तो इस तरीके से आपको मिलाना है, ये इससे मिल जाएगा, ये इससे मिल जाएगा, ये इससे मिल जाएगा और ये इससे मिल जाएगा। तो मिलाने के लिए आपको क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। और इसके बाद देख सकते हैं यीस्ट क्या हो जाएगा, baking of bread, lactobacillus setting of curd, और राइजोबियम हो जाएगा fixing nitrogen and cause of dengue is a virus. इसके बाद टेफलॉन देखिए, इसको काट दीजिए, इसको मत पढ़िए, ये आपके सिलेबस में नहीं है। मृदा अपरदन को रोकने के कारण क्या हैं, तो मृदा अपरदन कैसे रोक सकते हैं, तो मृदा अपरदन रोकने के लिए हमें खेतों की जुताई करनी चाहिए, सीढ़ी नुमा कृषि करनी चाहिए, घास की पेटी बनानी चाहिए, वृक्षारोपण करना चाहिए और अधिक से अधिक हमें पेड़ लगाने चाहिए। पशुपाल, जो पशु चारण होता है, जो पशु जो होते हैं गाय भैंस बकरी, जो पशु ज़मीन को चरती हैं, तो उस पर भी हमें क्या करना चाहिए, रोक लगाना चाहिए। इसके बाद कैरम बोर्ड पर महीन पाउडर क्यों छिड़कते हैं, क्योंकि कैरम बोर्ड जो होता है, कैरम बोर्ड हो जाता है ज़्यादा ज़्यादा देर खेलने से क्या है, वो खुदरा हो जाता है। तो उसकी खुदरेपन को दूर करने के लिए उस पर एक महीन पाउडर छिड़का जाता है, जिससे उसका जो घर्षण होता है, घर्षण क्या होता है, वो कम हो जाता है। तो कैरम पाउडर एक तरह से स्नेहक का कार्य करता है, तो स्नेहक भी इसे कह सकते हैं। स्नेहक का मतलब होता है लुब्रिकेंट। ऐसे ऐसे जो ऐसे मटेरियल होते हैं, ऐसे पदार्थ होते हैं, स्नेहक लुब्रिकेंट, जो किसी खुरदरी सतह को क्या है, चिकना बनाते हैं। जैसे पंखे में ऑयलिंग ऑयलिंग करना, ये भी क्या है, स्नेहक होता है। तो स्नेहक के बारे में भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और जो बेयरिंग होती है साइकिल या मोटरसाइकिल की, उसमें भी हम ऑयलिंग करते हैं, ग्रीस लगाते हैं, इससे भी क्या होता है, स्नेहक कहते हैं। तड़ित झंझा यानी बिजली जब कड़कती है तो उस समय हमें क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए? तो सबसे पहले तो हमें ऊँचे पेड़ पौधे, ऊँचे जो पेड़ हैं उनके नीचे नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि ऊँचे पेड़ों पर ही जो बिजली है वो सबसे ज़्यादा टकराती है। इसके अलावा कार के अंदर हमें शरण लेनी चाहिए, मकान में रहना चाहिए, मकान से बाहर नहीं निकलना चाहिए और छाता हमें बिल्कुल भी हाथ में नहीं लेना चाहिए। अगर आपके पास छाता है तो उसका यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि छाता क्या होता है, लोहे का होता है, लोहे की रॉड होती है उसमें, तो उससे आपको झटका लग जाता है। तो इस तरह से आप जो तड़ित झंझा है उससे आप आसानी से बच सकते हैं। इसके अलावा दूषित जल को पीने योग्य बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, उसमें क्लोरीन मिलाना चाहिए। इसके अलावा उसमें फिटकरी को डालकर पीना चाहिए और पानी को उबाल कर गर्म कर कर पीना चाहिए। इसके अलावा नेक्स्ट है, जैविक खाद उर्वरक की अपेक्षा अच्छी क्यों मानी जाती है? तो जैविक खाद होती है वो क्या होती है, जीवों के मृत जीवों से मिलकर बनती है और जो जो मृत जो परजीवी होते हैं, जीव होते हैं, जैसे केंचुआ हो गया और पशुओं के जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं उनसे मिलकर बनती है, तो ये अधिक उपयोगी होती है। इसके अलावा मलेरिया को फैलने से रोकने के लिए हमें क्या करना चाहिए, अपने आसपास पानी को एकत्रित नहीं होना चाहिए और मच्छरों की रोकथाम के लिए हमें जो डीडीटी की दवाई होती है उसको छिड़काव करना चाहिए, मच्छरों पर कंट्रोल करना, नियंत्रण करना चाहिए और मच्छरों के काटने से बचना चाहिए। तो इस तरीके से हम मच्छरों से मलेरिया होता है इसलिए उससे बच सकते हैं। प्लास्टिक पर्यावरण के लिए हानिकारक पहुंचाता है। तो प्लास्टिक क्या है, एक एक बहुलक होता है और बहुलक आपके चैप्टर से हटा दिया है तो इसको आप छोड़ दीजिए। ये क्वेश्चन भी आपका सिलेबस में नहीं है तो इसको आप हटा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हैं पेट्रोलियम के परिष्करण से प्राप्त दो संगठनों के नाम, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Write the name of uses of two constituents obtained in petroleum refining refining. तो परिष्करण से हमें क्या क्या मिलता है, एक तो डीजल मिलता है, पेट्रोल मिलता है, यानी ईंधन जो होता है हमारा फ्यूल होता है वो परिष्करण से मिलता है। और इस फ्यूल के आपको सभी को उपयोग हैं, वाहनों के चालन के लिए किया जाता है। और जो केरोसिन होता है वो आग जलाने के लिए उपयोग होता है, तो इनके उपयोग भी आप लिख सकते हैं। पेट्रोल का उपयोग वाहनों के लिए किया जाता है और ईंधन का उपयोग खाना बनाने के लिए भी करते हैं। ज्वाला उत्पन्न करने वाले दो पदार्थों के नाम, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ज्वाला किससे उत्पन्न होती है? पेट्रोल से उत्पन्न होती है, केरोसिन यानी मिट्टी के तेल से उत्पन्न होती है, और जो मोमबत्ती होती है उससे भी ज्वाला उत्पन्न होती है। इसके साथ मोमबत्ती का जो हमें चित्र है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मोमबत्ती का चित्र हर बार आता है, तो आपको प्रैक्टिस ज़रूर करके जानी है। मोमबत्ती आपको कुछ नहीं करना है, एक मोमबत्ती सी बनानी है, इसको लॉ करना है और इसमें ये मोम लिख देना है और इसकी तीनों प्रकार की जो ज्वाला हैं उनको ज़रूर नामांकित करना है। तीन प्रकार की ज्वाला होती हैं। सबसे गर्म जो ज्वाला होती है वो नीली होती है आई थिंक. तो आपकी बुक में वो चित्र बना हुआ है, उसकी प्रैक्टिस ज़रूर करनी है मोमबत्ती की। तो ये आएगा कल आपके एग्जाम में। घर्षण क्या है? घर्षण एक प्रकार का बल होता है जो दो सापेक्षिक स्पर्श गतियों का विरोध करता है। जो दो गतियाँ होती हैं उनको क्या करता है ये घर्षण रोकता है। और घर्षण क्या है, ये एक तरह से मित्र भी होता है और शत्रु भी होता है। तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, घर्षण मित्र और शत्रु कैसे है। तो मित्र इसलिए है क्योंकि घर्षण की वजह से ही हम ज़मीन पर चल पाते हैं। अगर घर्षण नहीं होता तो हम रेंगते हुए चलते यानी फिसल जाते। घर्षण की वजह से ही हम सड़क पर चल पाते हैं, नहीं तो हम फिसल जाते। और शत्रु किस वजह से है? क्योंकि घर्षण की, घर्षण नहीं होता है, यानी घर्षण खुदरी जगह पर शत्रु इसलिए होता है क्योंकि जैसे पंखा है, पंखा नहीं चल रहा है तो उसमें घर्षण यानी खुदरापन आ जाता है, तो उसमें ग्रीस डालते हैं, ऑयलिंग करते हैं, तो इस तरह से ये मित्र शत्रु भी होता है। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। शिक्षक चौक से श्याम पट्ट पर लिखता है, लेकिन लकड़ी की जो कलम होती है पेंसिल, उससे नहीं लिख पाता है। तो ये सिर्फ घर्षण की वजह से ही होता है, क्योंकि जो श्यामपट्ट होता है वो एक तरह से खुदरा होता है, लेकिन पेंसिल क्या है, चिकनी चिकनी पर ही चलती है। तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं। किशोरावस्था में वाहन चलाना दुर्घटना का कारण क्यों होता है? तो जो किशोर किशोर जो होते हैं उनमें क्या है, जो एक्सपीरियंस होता है यानी अनुभव होता है और उसका अभाव होता है, अनुभव की कमी होती है। इसी वजह से जो दुर्घटनाएँ हैं वो ज़्यादातर देखने को मिलती हैं। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। बाह्य निषेचन से आप क्या समझते हैं? तो बाह्य निषेचन ऐसा निषेचन होता है जो नर और मादा, जो क्या होता है, नर व मादा में युग्मक का संलयन से होता है और मादा शरीर के बाह्य या आमतौर पर पानी में होता है। और इसके उदाहरण क्या है, मेंढक में पाया जाता है ये बाह्य निषेचन, मछली में पाया जाता है क्योंकि ये पानी में रहते हैं। इसके अलावा श्रव्य ध्वनियाँ क्या होती हैं? वे ध्वनियाँ जिनको हम आसानी से अपने कानों से सुन सकते हैं। और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो श्रव्य ध्वनि की जो आवृत्ति होती है वो 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज, तो दो तरह से लिखता है वो एग्जामिनर, या तो 20 हर्ट्ज से ऐसे लिखता है, 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज लिखता है, या लिखता है 20 हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज। तो बीस हज़ार का मतलब ही बीस किलो होता है, क्योंकि एक किलो में एक हज़ार होते हैं। तो या तो किलो हर्ट्ज लिखेगा या बीस हज़ार लिखेगा, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो इसकी आवृत्ति बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज होती है। शेर की दहाड़ प्रबल और पक्षी की ध्वनि दुर्बल क्यों होती है? क्योंकि जो शेर की दहाड़ होती है उसकी आवृत्ति कम होती है, इसलिए उसकी जो गूंज है वो हमारी कानों में ज़्यादा आती है। और इसकी आवृत्ति क्या होती है? आवृत्ति कम होती है। इसकी आवृत्ति क्या होती है? अधिक होती है पक्षी की, और जो और पतली होती है, इसलिए वजह से हमारे कानों में अच्छी लगती है। इसके बाद साइकिल के हैंडल, ये भी आपके सिलेबस में से हटा दिया है, धातु वाला। भूकंप क्यों आते हैं? तो भूकंप क्या होते हैं? भूपर्पटी के अंदर जब केमिकल रिएक्शन होते हैं, यानी रासायनिक अभिक्रियाएँ होती हैं, तो उस वजह से हमारी जो ज़मीन है, भूमि है, उसमें भूकंप आते हैं। और बचाव के लिए हमें क्या करना चाहिए? तो भूकंप से बचाव के लिए हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो हमें घर के बाहर से हमें निकल जाना चाहिए। बिल्डिंग जो घर है हमारा उससे बाहर निकल जाना चाहिए और एक खुले मैदान में हमें शरण लेनी चाहिए। इसके अलावा जो और क्या कर सकते हैं, जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग होती हैं उनके पास नहीं खड़ा होना चाहिए और जो बिल्डिंग है उनके पास हमें बिल्कुल खड़ा नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। ध्रुव तारा रात्रि में दिशा ज्ञान, ध्रुव तारा भी आपके सिलेबस से हटा दिया है। नदियाँ व तालाब में जल प्रदूषण, तो ये आप आसानी से लिख सकते हैं। जंतु कोशिका का नामांकित चित्र बनाना है तो इसको आप अपनी किताब से बना सकते हैं। पादप कोशिका के चार अंतर, तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र। इसके अलावा बल किसे कहते हैं और बल के दैनिक जीवन में उपयोग, तो बल किसे कहते हैं? किसी वस्तु को एक निश्चित दिशा में गति, निश्चित दिशा में धक्का लगाना बल कहलाता है। अ, मतलब फोर्स, फोर्स क्या होता है? कार्य, मतलब किसी डब्लू अपॉन टी कार्य करने की, मतलब किसी दिशा में गति करना, एफ बराबर एम ए होता है। तो इस तरह से मतलब द्रव्यमान की जो कोई वस्तु है उसको हम क्या करते हैं, धक्का देते हैं। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। संपर्क बल, असंपर्क बलों का एक एक उदाहरण। दाब किसे कहते हैं, तो ये भी यहाँ, और इसके दैनिक जीवन में उपयोग, तो ये दोनों ही आपको पढ़ के जाने हैं। इनमें से एक क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलेगा, तो दोनों पढ़ने हैं आपको। इसके बाद नियमित और विसरित परावर्तन का चित्र बनाना है। तो नियमित परावर्तन क्या होता है, एक समतल जगह पर होता है इस तरीके से, और जो विसरित परावर्तन होता है वो खुदरी जगह पर होता है, तो उसका कोई पता नहीं होता किधर किरण जाएगी। इसके बाद दोनों में अंतर, तो नियमित में चिकनी सतह पर होता है और अनियमित में खुदरी सतह पर होता है।
इसके बाद ये अथवा में है, ये भी आपको पढ़ने हैं समतल दर्पण और ये समतल दर्पण के बनने वाले प्रतिबिंब के लक्षण। समतल दर्पण का प्रतिबिंब क्या होता है? सीधा और आभासी बनता है और वस्तु के साइज़ का ही बनता है। जितनी बड़ी वस्तु होती है उतना ही क्या होता है, इसका प्रतिबिंब का आकार होता है। तो इस तरह से आपको ये पढ़ना है। तो यहाँ पे आप कर सकते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.